नमस्कार दोस्तों, आप सभी का फिर से एक बार स्वागत करते हैं आपके अपने YouTube channel army and Sarkari Tayari में। दोस्तों यहां पर आपको पता होना चाहिए कि जो सेना की भर्ती है उसमें जो है अब चार साल वाली भर्ती यानी कि Tour Of Duty जो है लागू होने वाली है और अगले महीने से इसकी भर्ती जो है यहाँ पर आ जाएगी, क्योंकि यहाँ पर पेपर में भी ये इन्फॉर्मेशन निकल के आया है कि इस महीने इसकी जो है घोषणा होगी और अगले महीने से लगभग जो है इसकी भर्ती प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। लेकिन मैं आपको आज बताने वाला हूँ कि इस भर्ती में आपको कौन कौन से पोस्ट पर भर्ती निकलेगी, इसके अलावा कितनी Salary मिलने वाली है जो कि इस पेपर में बताया गया है। साथ ही साथ यहाँ पर यह भी बताऊंगा कि आपको कितना Pension मिलेगा, कितने रिटायरमेंट के टाइम कितना पैसा मिलेगा, अगर आपकी जॉब करते हुए, नौकरी करते हुए अगर आपकी मृत्यु हो जाती है तो आपके फैमिली मेम्बर को कितना लाख रुपए या फिर कितना जो है पैसा यहाँ पर दिया जाएगा, वो सारा कुछ आपको इस वीडियो में पता चल जाएगा। उससे पहले आज ही इस चैनल को Subscribe करें, उसके बगल में एक छोटी घंटी उसे जरूर दबाएं ताकि आपको Indian Army, air force, defence job की इन्फॉर्मेशन सबसे पहले मिलते रहे। और हमारे Whatsapp Group का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। चलिए यहाँ पर एक एक इन्फॉर्मेशन हम लोग देख लेते हैं। तो यहाँ पर जो भर्ती निकल के आई है, आ, कह सकते हैं यहाँ पर जो इन्फॉर्मेशन निकल के आई है इसमें अगर देखा जाए तो इसमें सारी बातें जो है क्लियर कट बता दी गई है, क्योंकि सेना की जो चार साल वाली भर्ती है अब इसे कोई रोक नहीं सकता, ये आपको पता चल चुका होगा। और इसमें जो है यहाँ पर जितनी भी पोस्ट कह सकते हैं यहाँ पर हमारी सोल्जर रैंक के निकलती है, चाहे वो जनरल ड्यूटी हो, क्लर्क हो, ट्रेडमैन हो, नर्सिंग असिस्टेंट हो, ये सारे की सारी जो सोल्जर रैंक की भर्ती निकलती है वो सारा का सारा जो है Tour Of Duty के थ्रू भी कराया जाएगा। यानी कि Tour Of Duty के थ्रू यहाँ पर जो है उनको नौकरी कह सकते हैं मिलेगी, क्योंकि चार साल की है तो यहाँ पर देश सेवा तो होगा नहीं, यहाँ पर नौकरी ही आप कह सकते हैं इसे। अब यहाँ पर देश सेवा और नौकरी दोनों में आपको डिफरेंस समझ में आ रहा होगा, क्योंकि सरकार नहीं चाहती कि आप लंबे समय तक काम करें, क्योंकि सरकार को Pension देना होगा और Pension से सरकार को टेंशन होगा और ये सरकार की मर्जी है। ये तो आ, वैसे तो ये बहुत ही बेकार चीज़ है, पर पता नहीं सरकार चाहती क्या है। खुद तो वो अपना Pension लेती है जब वो कह सकते हैं पाँच साल की जो सरकार होती है या फिर जो भी आ, कह सकते हैं यहाँ पर विधायक होते हैं, अगर एक बार पाँच साल के लिए बन जाए तो उनको चलता है, लेकिन आपके लिए यहाँ पर जो है पैसा कैसे बचाया जाए सारा कुछ यहाँ पर उन्होंने जुगाड़ कर रखा है। चलिए तो हमारे मेन टॉपिक के ऊपर आते हैं। यहाँ पर एक चीज़ मैं बता दूं कि इसमें जो Salary रहेगी, चाहे आप किसी भी सोल्जर के पोस्ट पे अप्लाई करते हैं तो यहाँ पर जो है आपको तीस हज़ार रुपये पर महीने, यानी कि एक महीने में लगभग आपकी जो Salary रहेगी वो तीस हज़ार रुपये रहेगी। ये जो है आपको यहाँ पर साफ-साफ दिख रहा होगा, यहाँ पर जो है करीब तीस हज़ार रुपये Salary आपको मिलने वाली है, यहाँ पर साफ-साफ लिखा हुआ है। इसके अलावा यहाँ पर यह भी इंफॉर्मेशन निकला हुआ है कि यहाँ पर जो भर्ती आएगी इसमें जो है अगर आप चार साल की नौकरी कर लेते हैं तो आपको यहाँ पर जो है दस से बारह लाख रुपए जो है एक मुश्त, यानी कि जब आप वहाँ पर चार साल की नौकरी कंप्लीट कर लेंगे तो उसके बाद एज अ रिटायरमेंट के तौर पर कह सकते हैं, या फिर जब आपका चार साल कंप्लीट हो जाएगा, चार साल की सर्विस कंप्लीट हो जाएगी, तो आपको दस से बारह लाख रुपए जो है आपको अलग से दिया जाएगा। Salary तो आपको दी ही जाएगी, लेकिन जो दस से बारह लाख रुपए वो यहाँ पर आपको दिया जाएगा। उसके बाद ना ही आपको एक्स सर्विसमैन को कोई बेनिफिट मिलेगा, ना ही आपको यहाँ पर कोई ई सी एच एस यानी कि जो यहाँ पर एक्स सर्विसमैन के लिए जो हॉस्पिटल फैसिलिटी वगैरह होती है वो भी यहाँ पर आपको नहीं मिलने वाला। यानी कि जब तक आप चार साल के लिए नौकरी करेंगे तब तक आप सारी सुविधा उठा सकते हैं, चाहे कैंटीन हो, चाहे आ, कोई भी बेनिफिट हो आर्मी का या फिर जो हॉस्पिटल हो गया, मिलिट्री हॉस्पिटल, वो सारा बेनिफिट आप उठा पाएंगे। आफ्टर फोर ईयर आपके पास कोई भी ऑप्शन नहीं रहने वाला। ये भी चीज़ें जो यहाँ पर क्लियर हो चुकी है। इसके अलावा Pension की बात रही तो यहाँ पर देखिए Pension का साफ-साफ इन्फॉर्मेशन दिया है, ना तो कोई Pension मिलेगा और ना ही यहाँ पर कह सकते हैं, आ, कह सकते हैं रिटायरमेंट के बाद कोई अलग से पैसा उन्हें दिया जाएगा। जो एक मुश्त मिल गया या जो Salary मिली थी वही मिलेगा, सिर्फ और सिर्फ Pension कुछ भी यहाँ पर नहीं दिया जाएगा, ये साफ-साफ यहाँ पर लिखा हुआ है। तो ये भी चीज़ें यहाँ पर क्लियर हो चुकी है अब। और हाँ, यहाँ पर एक चीज़ और लिखा हुआ है जो कि मैं आपको बता दूं कि अगर सैनिक की मृत्यु या मौत हो जाती है ड्यूटी करते टाइम, यानी कि जो चार साल के अंदर वो नौकरी कर रहा है उसमें अगर उनकी मृत्यु होती है तो चालीस से पैंतालीस लाख रुपए उनके परिवार को दिया जाएगा। अगर चार साल के अंदर होती है, चार साल के बाद अगर आप वहाँ पर सर्विस छोड़ दिए उसके बाद होगी तो कोई भी आपको अलग से पैसा नहीं मिलेगा। लेकिन चार साल के अंदर अगर आप सर्विस कर रहे हैं तो उस केस में आपको जो है चालीस से पैंतालीस लाख रुपए प्लस अगर आपने मान लीजिए एक साल की नौकरी की और आपकी मौत हो जाती है तो जो बचा हुआ तीन साल है उसका हर महीने का Salary भी जो है आपके फैमिली मेम्बर को दिया जाएगा, या फिर जितनी भी जो आपकी चार साल के अंदर सर्विस बची हुई है उसका Salary जो है आपके परिवार को दिया जाएगा। यहाँ पर ये चीज़ बिल्कुल गलत है यहाँ पर मेरे हिसाब से, क्योंकि एक सैनिक अगर अपना जान दे रहा है देश के लिए तो उनके परिवार को कम से कम जो है Pension के तौर पर या फिर, अ, जो है उनको उनके जो परिवार के भरण पोषण के लिए उन्हें जो है कम से कम हर महीने जो है जो भी अमाउंट होता वो देना चाहिए था। आपको क्या लगता है, आपकी क्या राय है, मुझे नीचे comment करके ज़रूर बताएं। इसके अलावा और भी कोई इन्फॉर्मेशन अगर Tour Of Duty के रिगार्डिंग निकल के आती है या फिर इंडियन आर्मी भर्ती के रिगार्डिंग, सबसे पहले हमारे चैनल पर सही और सटीक जानकारी मिलेगा, इसलिए चैनल को Subscribe जरूर करना। जय हिंद, जय भारत।